बहुत ज़्यादा खाद देने से हमारा पौधा इस तरीके से flowering में नहीं आता है फ्रेंड, यानी कि प्लांट को थोड़ा टाइम चाहिए। हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हो? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मेरा वीडियो जो है फ्रेंड इस hibiscus के प्लांट के ऊपर है। hibiscus का प्लांट जो होता है बहुत ही कम देखभाल में चलने वाला और ढेर सारे फूल देने वाला प्लांट होता है। आप देख सकते हो इस प्लांट में कितने ज़्यादा यानी कि कलियां बनी हुई है फ्रेंड, एक एक ब्रांच में एक साथ गुच्छों में इस तरीके से कलियां बन रही है। तो मैंने इस प्लांट में यानी कि थोड़ी सी हल्की फुल्की प्रूनिंग की थी फ्रेंड, और करने के बाद आप देख सकते हो इसकी ग्रोथ बहुत अच्छे से हो रही है। नए नए पत्ते आ रहे हैं, बहुत हरे यानी कलर के पत्ते आ रहे हैं। कई बार होता है ना कि हमारा hibiscus का प्लांट का पत्ता जो होता है वो येलो येलो से हो जाते हैं, उसकी ग्रोथ थोड़ी बहुत ख़राब हो जाती है। तब ऐसे मेरे प्लांट के साथ भी हुआ था। मैंने आपके साथ एक वीडियो भी शेयर किया था कि उसके मैंने हार्ड प्रूनिंग कर दी थी, उसकी भी अल्हम्दुलिल्लाह अभी ग्रोथ अच्छी हो रही है। मैं लास्ट में आपको उस प्लांट को दिखाऊंगी फ्रेंड। और इसमें मैंने ऐसा क्या यूज़ किया है जिससे मेरे प्लांट में इस तरीके से ग्रोथ हो रही है और इतनी सारी कलियाँ एक साथ बन रही है। तो इसका राज है फ्रेंड किचन वेस्ट का खाद। आप देख सकते हो इसको मैंने एक वेस्ट कंटेनर में लगाया है, इसके पहले एक पॉट में था। तो वेस्ट कंटेनर में लगाने के टाइम पे मैंने नीचे से जो नीचे जो मिट्टी थी वो वेस्ट किचन का जो वेस्ट निकलता है उसमें मैंने लगा दिया था। लगाने के बाद थोड़े दिन के लिए ऐसे ही छोड़ दिया था फ्रेंड, थोड़ी सी हल्की फुल्की प्रूनिंग करके, और आप देख सकते हो इसकी ग्रोथ कितनी ज़्यादा हो गई है। मैंने तो इसको किचन वेस्ट खाद में इस तरीके से लगाने के बाद ऐसी flowering पाई है, लेकिन आप अगर किचन वेस्ट के खाद में नहीं लगाना चाहते हो और आपको कोई खाद चाहिए जिससे आपके पौधे में ऐसी ग्रोथ और ऐसी flowering हो, तो आप काउडंग कंपोस्ट का यूज़ कर सकते हो या फिर वर्मी कंपोस्ट का। ये दोनों खाद बहुत ज़्यादा शक्तिशाली होता है, हमारे पौधों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है और आपको बिना कोई केमिकल का यूज़ करे, आप यानी कि गोबर की खाद और वर्मी कंपोस्ट से ही बहुत अच्छे से flowering मिलेगा और उसकी ग्रोथ भी बहुत अच्छी होगी। अगर आप महीने में एक बार या 20 से 25 दिन में एक बार इसको लिक्विड फर्टिलाइज़र देते हो उसका। लेकिन मैं हमेशा कहती हूँ कि मैं मेरे प्लांट में बहुत ज़्यादा यानी कि खाद का यूज़ नहीं करती हूँ फ्रेंड, क्योंकि हम प्लांट को जैसे कि लगाते हैं, लगाने के बाद कई बार ऐसा होता है ना कि हम उसमें पानी देते हैं और पानी ड्रेनेज होल से निकल जाता है, तो खाद बहुत बार नीचे निकल जाता है। हम कितना सोच समझ के पानी देते हैं फिर भी पानी कई बार ज़्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से वो खाद क्या होता है ना सारा का सारा पानी के साथ निकल जाता है। इसलिए मैं बहुत ज़्यादा खाद नहीं देती हूँ। मैं छः महीने में या एक साल में एक ही बार अपने प्लांट में खाद देती हूँ। मैं हमेशा से कहती हूँ फ्रेंड, और मैं हमेशा लिक्विड फर्टिलाइज़र का यूज़ करती हूँ। 20 से 25 दिन में एक बार गोबर की खाद का या वर्मी कंपोस्ट का या फिर किचन वेस्ट का जो लिक्विड फर्टिलाइज़र निकलता है उसका यूज़ 10 दिन में एक बार करती हूँ। यानी कि वर्मी कंपोस्ट या काउडंग कंपोस्ट का लिक्विड फर्टिलाइज़र जब मैं बनाती हूँ तो इसे 20-25 दिन में एक बार देती हूँ, और किचन वेस्ट का जो खाद बनता है उसका जो लिक्विड फर्टिलाइज़र बनता है, यानी कि जो लिक्विड निकलता है खाद बनाने के टाइम पे, उसका मैं 10 दिन में एक बार अपने पौधों में यूज़ करती हूँ। क्योंकि ये एकदम से ऑर्गेनिक चीज़ें हैं और बहुत जल्दी जल्दी हम अगर यूज़ भी करते हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन गोबर की खाद का और वर्मी कंपोस्ट का ट्वेंटी फाइव डेज़ में एक बार या ट्वेंटी डेज़ में एक बार ही करना है। यानी बहुत ज़्यादा खाद देने से हमारा पौधा इस तरीके से फ्लावरिंग में नहीं आता है फ्रेंड। यानी कि प्लांट को थोड़ा टाइम चाहिए, टाइम के हिसाब से वो अपनी ग्रोथ अपने आप ले लेता है। तो बहुत ज़्यादा खाद देने पर भी प्लांट अच्छी ग्रोथ में नहीं जाता है। तो इसके लिए 20 से 25 दिन में एक बार अगर आप वर्मी कंपोस्ट का या काउ डंग कंपोस्ट का यूज़ करते हो तो ठीक है। और बीच-बीच में यूज़ की हुई चाय की पत्ती, वुड ऐश, इन सारी चीज़ों का अपने प्लांट की मिट्टी में यूज़ करें। ज़्यादा या कम कोई फ़र्क नहीं पड़ता है क्योंकि वो केमिकल तो है नहीं, ख़राबी तो नहीं करेगा हमारे प्लांट में। तो कितना भी हो सके आप कर सकते हो। और hibiscus का प्लांट जो होता है बहुत इसको धूप पसंद है एकदम से, यानी कि आप इसको तेज़ धूप वाली जगह में रखते हो तब भी बहुत अच्छे से चलता है, या फिर चार से पाँच घंटे वाली धूप वाली जगह में रखोगे तब भी ये बहुत अच्छे से ग्रो करेगा। और एक चीज़ जिसकी वजह से हमारा प्लांट एकदम से ख़राब हो जाता है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे वाइट वाइट कलर का दिख रहा है फ्रेंड, ये मिली बग है। मिली बग जो होता है वो एक ऐसा कीड़ा होता है धीरे धीरे हमारे पौधे को एकदम से ख़राब कर देगा और आपको पता भी नहीं चलेगा। इसीलिए जब भी इस तरीके से आपको कहीं भी कीड़े दिख जाते हैं तो अच्छी तरीके से पानी से वॉश कर दें, आप उसी जगह से धो के निकाल देंगे तो ये पूरे प्लांट में फैलेगा नहीं। जैसे कि मेरा ये वाला प्लांट फ्रेंड मैंने दिखाया था, इसमें बहुत ज़्यादा मिली बग का अटैक हो गया था और उसके बाद मैंने इसकी हल्की फुल्की प्रूनिंग की थी और मैंने उस वीडियो को भी शेयर किया था आपके साथ। तो अभी आप देख सकते हो इसकी बहुत अच्छी ग्रोथ हो रही है, कहीं भी कोई कीड़ों का अटैक नहीं है, बहुत अच्छे से ये ग्रो कर रहा है। तो इसमें मैंने फिर मिली बग का अटैक थोड़ा बहुत ये वाले प्लांट में था फ्रेंड, यहाँ पे आप देख सकते हो अभी भी हल्का फुल्का है वाइट वाइट कलर का। तो इसमें मैंने ये भी hibiscus का ही प्लांट है और यहाँ पे भी आप देख सकते हो कलियाँ बन रही है, तो यहाँ पे भी। तो इस तरीके से ढेरों कलियाँ पाने के लिए लगातार आपको इसमें 20 से 25 दिन में लिक्विड फर्टिलाइज़र तो देना ही होगा, तभी ये पौधा लगातार यानी कि हैवी फ्लावरिंग में रहता है। मिलीबग जहाँ भी आपको दिखता है उसको पानी से अच्छी तरीके से धो दे और 20 से 25 दिन में एक बार आप अपने प्लांट में नीम ऑयल का स्प्रे करते हो तो पौधा बहुत अच्छे से ग्रो करेगा और कोई भी कीड़ा इसमें नहीं लग सकता है। और इसके बाद यहाँ पे यहाँ पे भी आप देख सकते हो इस तरीके से कलियाँ भी बन रही है और फूल भी आ रहे हैं। तो मुझे hibiscus का प्लांट बहुत पसंद है क्योंकि ये लगातार फ्लावरिंग करता है, पूरा साल फूल देने वाला एक तरह का प्लांट है। आप भी इस प्लांट को ज़रूर लगाएं। फिर ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफिज़, मिलती हूँ इंशाअल्लाह अपनी अगली वीडियो में।